जैपूर से बड़ी खबर आपको बता दें एक मकान में दो शव मिले जैपूर से इस वक्त की बड़ी खबर दो भाईयों के ये शव इलाके में संसनी मच गई शव मिलने के बाद और ये दोनों भाई दिव्यांग थे किराने की दुकान ये दोनों भाई चलाते थे बड़ी खबर महेश नगर के राम नगर विस्तार रक्षेतर की एगटना अधिक अब्डेट के लिए हमारे समवादाता यादविंद्र शर्मा फिलाल फोन लाइन पर जो चुके हैं कि अब्डेट के लिए पर को चैशन आने जाने की यहां पर कोई ज़ान कराएं तो जब यहां पर दो दिन से लगातार दोनों भाई नहीं निकले तो कहीं नहीं नहीं निकले तो करेंड़ घर में गुशे तो पता चला कि दोनों जो यूवक थे वो म्रत अवस्ता में खाउदा यह है कि लभी न यह पूरा जो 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 घटना करम है यह मैश नगर्ण साने राम-नगर पिसार पड़ता है जहां पर लाईप-लाइण हॉस्पृतल उसके पात इनका आवाथ है वहां पर दोनों युवक थे वो मुरत अवस्था में पड़े हुए थे और खादबात ये भी है कि दोनों जो युवक थे जो मुरत पाए गए गए ये नेधरिन थे यानि अंधिता थी इनको और इसी के चलते यहां पर जो आसपात की जो लोग थे इनको रोटी पानी सब्ची से लेकर किराने की दुकान चला करके ये अपन चीवन यापन करते थे लेकिन एहम बात जी अचाना सित दोनों भायों की मौत हो जाना अपने बड़ा सवाली निक्शान कड़े कर रहा है इसके चलते यहां पर जो पुलिस ने एफसल के टीम को भी मौके बुला है कि कौन हो जी वक है जो इन दोनों मकानों के दोनों यूकों के पात आया है और या इनकी हत्या किया है या इन दोनों ने मिलकर के आत्मत्या किया है इन सब पहलों को लेकर के फलाल जो एफसल की टीम उसमें मौके से साक्षे चुटा है और साथ में जो पुलिस की टीम हो लगाता है इनके यहां पर एक दोनों किया इन सब पहलों को लेकर के विलाल एक बड़ी जाहत रहा है और आसवास के लोगों से भी जो पुलिस की पॉलिस की यह को पुछा रही है लेकिन एक बात जो साम्य निकर करका हिये इं का इनका एक और भाई हुआ कॉआ करता ता जो किसी एक लंबी बीमारी चल रही थी इस विमारी की वज़े से उसकी भी यहां पर मौट हो गई थी तीनों बाई यह पर इंख रहते थे जिए में जो परिजन थे वह भी इन ढूने भाईयों से दूरी बना ले थी बहुत ही कम आते थे यानि लोगों के बार आने जाने वारे पूरे मामले को लेकर लेते रहेंगे शवमले से इलाके में संसनी फैल गई